नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Mukta Dixit Astrologer। शनिदेव का 17 जनवरी 2023 से गोचर हो रहा है और 2025 तक खास राशियों को जो है शनिदेव प्रभावित करेंगे, क्योंकि शनिदेव ढाई वर्ष तक जो है एक ही राशि पर रहते हैं। तो इन्हीं के प्रभाव के कारण जो है परेशानियां भी आती हैं, सुख भी आते हैं, दुख भी आते हैं। शनि न्याय के देवता हैं, कर्म के देवता हैं। जैसा आप कर्म करेंगे वैसा आपको फल मिलेगा और यह निश्चित है। तो जी हाँ दोस्तों, शनि के प्रभाव को शुभ फल में हम कैसे बदल सकते हैं, इसके लिए आज आप लोगों को कुछ खास उपाय बतलाऊंगी। और यह उपाय सभी लोग कर सकते हैं जिनको कि शनि की साढ़े साती चल रही है, अढ़ैया चल रही है और इसके साथ शनि की महादशा चल रही है। ऐसे सभी लोग ये बहुत ही सरल उपाय हैं और इनको करके आप लाभ ले सकते हैं। इन उपायों को करने से शनिदेव जो हैं आपको सुख समृद्धि धन प्रदान करते हैं, आपकी परेशानियां दूर करते हैं और सौभाग्य प्रदान करते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकन अवश्य दबाइए। इसके साथ हमारे कार्यालय से जन्म कुंडली, हस्तरेखा, रत्न वास्तु के साथ साथ ज्योतिष के समस्त कार्य किए जाते हैं, तो इसकी भी जानकारी आप ले सकते हैं। और अब हम देखेंगे कि शनि के जो है शुभ प्रभाव को हम कैसे बदल सकते हैं। तो सबसे पहले शनि के शुभ प्रभाव को बदलने के लिए हमें जो है शनिवार और मंगलवार के दिन हनुमान चालीसा का पाठ जरूर करना चाहिए और इसके साथ हनुमान जी को जो है गुड़ चने का भोग जरूर लगाना चाहिए। दूसरा उपाय, आप जो चने रहते हैं या फिर जो अनाज रहते हैं इनको भिगा करके रखना चाहिए रात्रि में और पक्षियों को डालना चाहिए। ऐसा करने से पक्षी जो रहते हैं जब आपके दाना खाकर जाते हैं तो अब आपके जो कष्ट रहते हैं उन्हें अपने साथ उड़ाकर ले जाते हैं, क्योंकि कहा जाता है कि शनिदेव का वाहन जो रहता है पक्षी रहता है और जब भी हम पक्षियों को दाना चुगाते हैं तो वह सारे कष्टों और पीड़ाओं को हरते हैं। इसीलिए आपने देखा होगा कि बहुत सी जो बतलाई गई हैं उपाय, इनमें पक्षियों को दाना खिलाने का उपाय सबसे पावरफुल बतलाया गया है। तो जी हाँ दोस्तों, एक तो भला भी होता है पक्षियों का भी, और जब पक्षी अनाज खाते हैं तो दुआ भी देते हैं। तो इसलिए यह उपाय ज़रूर करें। जब हम पानी में भिगोकर अनाज खिलाते हैं तो इसका फल अति अति शुभ हो जाता है, क्योंकि जब अनाज फूल जाता है पानी में तो वह चंद्रमा के लिए भी शुभ फलकारी हो जाता है। तो यह है दूसरा खास उपाय। तीसरा खास उपाय आप लोगों को बतलाती हूँ कि जो है शनिवार के दिन तेल की जो है मालिश ज़रूर करना चाहिए और इसके साथ जो है हमें सरसों के तेल का दीपदान ज़रूर करना चाहिए। चाहे तो आप अपने घर के मंदिर में भी सरसों का तेल शनि जी के नाम से जला सकते हैं और यदि आप मंदिर में जा सकते हैं, पीपल के वृक्ष में जा सकते हैं पूजन करने, तो यह आपके लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि पीपल की पूजा शनिवार के दिन करने से जो है गरीबी दूर होती है, परेशानियां दूर होती हैं, क्योंकि इस दिन जो है लक्ष्मी जी यहाँ पर जो है भगवान विष्णु से मिलने आती हैं। तो जब हम पीपल के पेड़ को स्पर्श करके अपनी कामना बोलते हैं तो हमारी आर्थिक परेशानियाँ जो हैं दूर होती हैं। इसीलिए तीसरा उपाय आप यह करें तो पीपल के पेड़ में जा कर के थोड़ा सा जल, दूध, गुड़ चढ़ावें, इसके साथ सरसों के तेल का दीपक लगावें, परिक्रमा करें और जो है सरसों के तेल की धार भी लगावें। ऐसा करने से सारी आर्थिक परेशानियां दूर होती हैं, साढ़े साती की परेशानियां दूर होती हैं और जो आपको बड़े कष्ट आने वाले रहते हैं वह सब छोटे में निकल जाते हैं। अगला उपाय आपको बतलाऊंगी कि जो है गरीबों असहायों की मदद करना चाहिए। इन्हें उपयुक्त वस्तुएं, खाद्य पदार्थ हमें ज़रूर शनिवार के दिन दान देना चाहिए। जो लोग समर्थ हैं इन्हें सारे कार्य करना चाहिए, या फिर आप अपनी सामर्थ्य के अनुसार दान कर सकते हैं। अगला उपाय आता है कंबल हमें ज़रूर दान करना चाहिए। कंबल दान करने से शनि की पीड़ाओं से मुक्ति मिलती है। इसके साथ अगला उपाय आता है कि ग्यारह जो कच्चे नारियल रहते हैं इन्हें शनिवार के दिन शाम के समय अपने सिर के ऊपर से उतार करके और जो है किसी बहते हुए जल में प्रवाहित करना चाहिए। नाला आदि ना हो, पवित्र नदियों का जल रह सकता है। तो ये उपाय हैं जिनको करने से शनि देवता आपको आपके जो कष्ट आने वाले रहते हैं उनको दूर करके शुभ फल प्रदान करते हैं, आपकी पीड़ाओं को हर लेते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, जानकारी अच्छी लगे तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।